यूके स्टडी वीजा दिगाल करांगे असी जरूर स्टूडेंस नों जो है टाइमली हर इक चीज नों लेके अपडेट करना चाहांगे जिना ने अपलाई करना है केडी कला दा होते आने थे जरूर अकंड चाहे के रूल्स चेंज होए यूके दे पर फिर भी स्टूडेंस स्टूडेंस आ इंटरस्ट लगा था यूके स्टडी वीजा नों लेके देखन नों जरूर मिल रहा है उज़ा रीजन है यूके दीक चंगी पढ़ाई क्वालिटी ओफ एजुकेशन जिसकार के स्टूडेंस अप्थे जान दा है चंगी पढ़ाई कार दा है और लाइफ इ जी सारें दा मेहा हर्जोत को और डिटेल वीचे पूरी इंफोमेशन तो आडेनास सांजी करनेगे नैविगेटर्स ओवरसीज तो वीजा एक्सपर्ट मिसिस बीना गोल मैम साडेनाल ने बहुत बहुत स्वागत है मैम साश्रीकाल शाष्रीकाल सो नैविगेटर्स ओवरसी सो मिल जान दियाने सो मैं माझे जदो अपागाल यूके स्टड़ी वीजा दि कार देया क्वालिटी ओफ एजुकेशन तो स्टूड़न नो मिली रहा है पर नाल दी नाल मैं थे फर्क तो आड़े तो ज़रूर समझना चाहूंगी स्टूडेंट से लही जड़े केंदेने है सिन वीड आउटार मिल्ग जाना चांदियां विड़न स्टूडेंट जानागा विड़न स्टूडेंट उल्हें लग कि ना कॉप लुक्तर है या कुछ लिमिटेट ते दायरह हो जान्द थार्श्य विच विदाउट आइल्स भी काफी सारी युनिवस्टियां लेंदी हैं ज़ सी बीसी स्टूडेंट पड़े होया है और प्लस टूदे विच इंगलिश दे विच सेवंटी परसेंट है ते सारे बच्चे इलीजिबल है विदाउट आइल्स जानवासते हैं चाहे बच्चे ने ग्र विदाउट आइल्स जाए गई यूनिवस्टियां मैक्सिमम यूनिवस्टियां एक अपना इंटर्वियू जरूर रख दिया तूडेंट वस्ते क्यों एक कोर्स करन क्यों आ रहा है यूग कि दी एजुकेशन दा बैनिफिट किया उस्टूडेंट नो पता हुंदा इसे कर क्योंकि मास्टर जस्ट वन एर दिया एंट पोस्टरी वर्क पर में टू एर्ज दे दो दिन पहले अप्डेट आया है कल भी हाई कमिशन दी तरह तो सटी ट्रेनिंग होई है जीदे विच पहले यह सिगा कि शायद जड़ा सेप्टेंबर दे बाद पोस्टरी वर्क पर में खतम हो जाएगा जड़के होना की कंटीनियू होएगा तो एक ए अच्छी निउस है स्टूडेंट स्वास्ते है उन प्लेस्टू दा बच्चा भी कुछ युनिवर्स्टिय एद्दा दिया है कि जा 60% इच है या 60% दे नेड़े तेड़े है तो बच्चा था विदाउट आ रही है लेकिन सब्सक्राइब तो आनों त्यारी कराना और उनिवर्स्टिय जाना है और इमिग्रेशन जात तुसी लैंड करते हो तो कोश्चन पूछ सकते है कि युनिवर्स्टिय जा रहे हो किनी फीस है कौन स्पॉंसर कर रहे तो कुश्चन पता होने चाहिए बट प्लस पॉइंट की है कि युके दी मास्टर्स आल ओवर वर्ल्ड जड़ी है बहुत फेमस है एम्बीए करन बड़े बड़े टॉपर जड़े है युके जंदी है हुन तसी दिखो कि तड़ी जड़ी फीस है और मिनिममम टेन थाउजंड तो शिरू हो कि मैक्सिमम ते पच्ची आ सकती है पर आम बच्चा जेड़ा ग्यारा बारा हजार दासायार पाउंड दी फीस लाके दासलाग से हर्जो तसी वी इत्थे वी कुछ नी इंडिया चुई नी दे सकते है उत्थे तीन साल दा वीजा एदे को लागया वन इर दी पढ़ाई है टू इर दा पोस्ट डी व प्राना फंड एक साल दी फीस पे करो दस ग्यारा लग पे अपने अकाउंट च दिखाओ या इन लंडन ना तेरा लग कुछ दिखाओ तेरा दी जगसादे देरा लग दिखाओ और तर्ड वीजा जेड़ा विदिन फाइव देज या मतलब जेड़ा टोटल प्रोसेसिंग टो वीक्स तांट इस तांट जीधि विचब यह पांसा दर्ण जा आरहा या या इस ऑसुंपलल प्रोसेस तो क्या प्रोसेस पॉनाली परसंट और नी होनी चाहिए ये तीन चीज़ां देनाल तुसी क्वालिफाई करते हो, एड्मिशन वास्ते, 28 डेज ओल्ड फांड शो करोगे, जड़े मैं 10 से तो नो 10 अजार या 13 अजार साम थे, 28 डेज पराने, फीस तुसी जित्थो मर्जी पे कर दो, nobody is going to ask क्योंकि फीस कित्थों आई है, this is so simple process. जी, जी, बिल्कुल, सो वाकी स्टुडेंट्स जो है, समध साधे ने इस पूरे process नो मैं, इंटेक नो लेके भी थोड़ा जूरू स्टुडेंट नो गाइड करना, कदो तक अपलाई किता जा सकते हैं? अब ऐसे बिच लग दी है, और जीडी date लिखी है visa ते, travel करन दी, ओधे उपरी तुसी travel कर सकते हो, मेंज एक मिनने पहले तुसी travel कर सकते हो, उस तो पहला नहीं कर सकते हैं, जी, ठीक है, बिल्कुल, सो टाइमली apply करो, तांके timely procedure कम्प्लीट करके तुसी अपना timely visa भी हासल क सकते हो, बहुत बहुत थैंक्स में हमें detail which information तुसी students अना सांजी किती है, students तो फिर भी कहना चाहांगे, मन विच कोई सवाल है, apply करना है, उसनों लेके, courses नों लेके कोई confusion है, की में apply करना है, उसनों लेके confusion है, तो जरूर जड़ा number display है, इस ओपर तुसी call करके भी हो, जानक information तुसी होच चाहो, ता जरूर इस number ते call करके information लो, ते timely अपनी classes भी शुरू कर सकते हो, ते comment section विच भी तुसी अपने सवाल साधेनाल जरूर सांजे कर सकते हो, ते अगो भी असी से तरानाल, more informative videos लाके आंदेर वांगे, फिलहाली दियो जी जासत, thank you so much, thank you.